नमस्कार, हमारे YouTube channel KM art study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं BHU faculty of visual art की स्टूडेंट हूँ। यहाँ के MFA final year के स्टूडेंटों की कलाकृतियों का मूल्यांकन हुआ आज, जिसमें 32 स्टूडेंट थे, सभी टीचर्स थे। सभी कलाकारों ने अपने कलाकृतियों को दिखाया और उसके बारे में बताया कि उन्होंने अपनी कलाकृति के माध्यम से क्या दिखाने की कोशिश की है। ये रही कुछ कलाकृतियाँ। ये है सविता वर्मा जी की Painting, जो MFA final year की स्टूडेंट हैं। इन्होंने अपने Painting में ये दिखाया है कि एक इंसान एक जानवर के प्रति क्या सोचता है, किस नज़रिए से देखता है एक जानवर को। ये जो है जानवर का फॉर्म है, इंसान के लिए फेस को दिखाया है, जैसे कि इंसान उसके चमड़े को एक पेपर के भांति समझता है कि जैसे चाहो वैसे फाड़ दो, निकाल दो। और कुछ कंपनियां ऐसी हैं कि उसको जानवर के चमड़े से बहुत सारे सामान बनाती हैं, जैसे लेदर बैग, बेल्ट इत्यादि बनाई जाती हैं। बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जिसमें इसका यूज अभी भी होता है। ये है सविता वर्मा जी की सेकंड Painting. इसमें इन्होंने दिखाया है कि एक इंसान जो है अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए जानवर को काट करके भगवान को प्रसन्न करने के लिए, यानी खुश करने के लिए देवी देवताओं को जानवर को काट करके चढ़ा देते हैं। जानवर को इस Painting में सिंबली तौर पे भगवान को दिखाया गया है, उनका पैर है, इंसान के लिए हाथ दिखाया गया है, भगवान के लिए पैर दिखाया गया है जिस पे पुष्प और ब्लड चढ़ा हुआ है और नीचे जानवर का सिर है, वो दो भागों में काटा गया है। ये कैंची है, बनाया गया है जो कि इंसान के रूप में बनाया गया है, उसे एक आकार दिया गया है इंसान का। कैंची पे ब्लड लगा हुआ है, वह दिखाया गया है Painting में। सविता वर्मा जी का ये थर्ड Painting है, जिसमें उन्होंने ये दिखाया है कि इंसान अपने सौंदर्य के लिए जानवरों के प्रति ऐसा व्यवहार करता है जैसे स्मोक बंद कमरे में करके उसे उसका धुआं सुंघाया जाए। बंद कमरा दिखाने के लिए ये लकीर दिखाया गया और धूप की जगह पे सिगरेट दिखाया गया।